हेलो फ्रेंड आप देख रहे हैं हमारा चैनल आश्यम टेक्नोजरी सर्स तो दोस्तों आज मेरे चैनल पर दिखा जा रहा है यह कुछ स्टाफ है जो मैंने ऑनलाइन से करेदारी की है और मैं आपको दिखा देता हो कि कहां से बार थोड़ी देर में आपको बताने वाला हूँ यह है है अब यह रहा उसका छोटा वर्शन मेमोरी वर्शन अब यह रहा एक्सिमिलेटर सेंसर जाइरोस्कोप सेंसर और यह रहा है है हुमिलेटर सेंसर और यह रहा एस्टी एंग वर्शन टू जो एक्सिम्टी टू और एट को प्रोग्रम करने के लिए लगता है दोस्तों यह रहा आडियो एंप्लिफायर आइसी नंबर है पैम 8403 मैंने दोपिस लिया था और यह रहा एट मेगा 328P पी यू वर्शन मैंने दोपिस लिया और उसका जो आइसी सॉकेट है वह भी मिल गया था जो मैं आपको दिखाता हूं यह रहा जो दोपिस मिला एक के साथ और यह रहा जो एट मेगा 328P का जो प्रो मीनी वर्शन है और मैंने लिया था एक पीसु 특히 में लिया और यह सब को ने ले लिया था कलकाटा एलेक्ट्रोनिक्स जो कलकाटा में हैं तो उससे मैंने बात कर लिया तो एक साइड है इवे का तो उसमें रहा कुछ चीज है जो मैंने करेदा रिखिया था तो उसका पेज लिंक भी अपर है तो आप इवे पे सर्च करके देख सकते कि कलकता इलेक्टाउनिक्स जो साइड है उसका फोन नमबर भी आपको आपर मिल जाएगा तो मैं डिस्क्रिप्शन मे जो मैं वीडियो की जो लिंक है वो दे दूँगा तो आप उस पे जाके किलिक करके देख सकते अर चलते चलते पैकिंग के कुलने पर कैसा लगता है ऊचीज है तो यह ता पहले भी देख चुके थे कि खुला हुआ था तो कैसा लगता है ड़ा दे तो एह रहा STM 32F पुलने पर जो इसा दिखता है और देख लेते हैं दूसरा जो एक ही है और आपको पास से दिखा देते हैं कैसे दिखने में लग है ये दो उसके साथ ही था तो नेग्स्ट भी दिखा देते हैं आपको तो यह रहा एक्समरेटर सेंसर और जाइरसकोप सेंसर उसका मॉडेल नंबर आपको बता देते हैं जो है MPU 6050 ZY-521 इसके बाद आपको दिए यह रहा STM-8 जो STM-32 का छोटा वाला भर्षन था यह बहुत छोटा है इसका पूजेक्ट आपको बाद में मिल जाएगा कैसे काम करता है इसके लिए आपको सब्सक्राइब करना परेगा हमारी चैनल को और उसके बाद जो बेल आइकन आता है उसका क्लिप करना परेगा और यह रहा हमारा audio amplifier जो मैं next project आपको दिखाने वाला हूँ कैसे कम करता है और यह रहा humility sensor इसका पूजेक्ट भी आपको बाद में मिल जाएगा जो इसका जो भर्षे ने वह भी बता देते हैं आपको ACSR501 तो आपको साइट मिल जाएगा तो अगले बाले देख लेते हैं यह रहा Arduino Pro Mini अब सभी दोस्तों को तो इसके बारे में पता ही है तो आप देखते हैं इसका पीछे Arduino Pro Mini लिखा है और सामने देखते हैं उसके बाद इसको रख देख साइट में अब नेक्स्ट देखते हैं जो है ST Link version 2 का है STM 8 और 32 दोनों ही program कर सकते हैं इससे तो कैसे program करते हैं और कैसे काम करता है यह आपको बाद में हमारी YouTube चैनल पर आद दिखने में मिल जाएगा और इसको connect कैसे करना है और इसको program कैसे करना है यह सब कुछ आपको detail में दिखाए जाएंगे उसके बाद में तो दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारी चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए और हमरी चैनल पर आने वाली नए वीडियो भी आप देख सकते तो दोस्तों थैंक्स पर वाचिंग आवर चैनल और आप मिलते हैं अगले वीडियो में